ज्योतिष में केतु ग्रह को एक अशुभ तथा पापी ग्रह की संज्ञा दी गई है, परंतु केतु सदैव ही जातक के लिए अशुभ नहीं होता, बल्कि केतु के द्वारा जातक को शुभ फल भी प्राप्त होते हैं। यह अध्यात्म, वैराग्य, मोक्ष और तांत्रिक विद्या आदि का कारक ग्रह माना जाता है। वैदिक ज्योतिष में कुंडली का सातवां भाव जातक के वैवाहिक जीवन तथा पार्टनर के विषय का बोध कराता है। ये जातक के नैतिक, अनैतिक रिश्ते को भी दर्शाता है। शास्त्रों में मनुष्य जीवन के चार पुरुषार्थ धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष हैं। इनमें काम का संबंध सप्तम भाव से होता है। सातवां भाव जातक की सामाजिक मान प्रतिष्ठा, कार्य व व्यवसाय संबंधित विदेश यात्रा के बारे में भी बताता है। कुंडली में सातवां भाव केंद्र का भाव होता है, इसलिए ये जातक के जीवन और निजी कार्य क्षेत्र के बीच तालमेल स्थापित करता है। इस भाव में केतु ग्रह जातक के लिए आर्थिक मामलों में अच्छा माना गया है। अतः ऐसे जातकों को धन तथा लाभ का उत्तम सुख मिल सकता है और यह स्थिर रूप से होगा। सातवें भाव में केतु ग्रह अधिकांश मामलों में जातक को अशुभ फल भी प्रदान कर सकता है। ज्योतिष की गणना कहती है कि सातवें भाव में केतु से प्रभावित जातक मंदबुद्धि और मूर्ख बनाता है। ऐसे जातक अच्छे को बुरा तथा बुरे को अच्छा समझते हैं। इनके सोचने समझने की क्षमता दूसरों से भिन्न होती है। ऐसे जातक स्वयं के चरित्र को छोड़कर सदैव दूसरों के चरित्र पर संदेह करता है। इस भाव का केतु यहाँ जातक के अपमान का कारण बन सकता है। इन जातकों को वैवाहिक सुख भी कम मिलता है। दुष्टों तथा अभिमानी की संगति मिलती है। इनके मित्र भी इन्हें कष्ट दे सकते हैं। ऐसे जातक यदि कोई यात्रा भी करे तो वह कष्टकारी या असफल हो जाती है। आपको मार्ग संबंधी चिंताएं हो सकती है। ऐसे जातक का आपका धन भी अधिक खर्च हो जाता है। कई मामलों में ऐसे जातकों का व्यर्थ धन खर्च हो जाता है। ऐसे जातकों को अपनी आर्थिक चिंता बनी रह सकती है और इनके पिता के द्वारा संचित धन जल्दी ही समाप्त या नष्ट हो जाता है। ऐसे जातकों को शत्रुओं का भय रहता है और शत्रुओं के द्वारा धन हानि भी होती है। इसके साथ ही सरकार से भी भय की स्थिति बनी रहती है। Please subscribe this channel and press the bell icon for update.